हेलो फ्रेंड मैं हूँ पूचा और आप देख रहे हैं नेशनल टिप्टेंज रिवी दोस्तों आज की वीडियो में आपको उन तीन क्रीम के बारे में जानकारी देने वाली हूं जो कि आज कर इन तीनों क्रीमों का बहुत ज्यादा क्रेज है काफी इनकी वीडियो स्पाइर प्रेंड भी हो रहे हैं लोगों के दिमाग में बहुत ज्यादा कंफ्यूजन है इन तीनों में से हम कौन सब क्रीम चुने जो हमारी स्कीन के लिए स्ट्रॉंग केमिकल्स का ना यूज किया गया हूं तीनों क्रीमों के नाम है मैला ग्रो रिच वाइटनिंग और ब्राइट कर सकते हैं जो बहुत ज़्यादा है स्ट्रॉंग केमिकल्स का भी यूज ना किया हूँ अब किस्किन को पील भी ना करें तो फिछे लिए स्टार्ट करते हैं वीडियो मेलागलों रिच क्रीम में लिकोराइस एक्षरक्ट है पिटरोवाइड है अर्बुटिन है नियासिनो ज़्यादा उसक्रीम आपकी लिक्रीम के लिए लिकिन टैन परसेंट इसमें रही है तो यह क्रीम क्या करती है गलाइक लिक्रीम को पील करता है जैसे कि हैडुपन्योन करता है Hydrogenuronic safe agent नहीं है लेकिन glycolic acid बिल्कुल ही safe हो था इसकिन के लिए जैसे की गन्य हो गई, चीनी हो गई, गुर हो गई तो यह जो मीठी चीजें होती है इनमें से ही बनाया जाता है glycolic acid को तो यह आपकी skin के लिए बिल्कुल ही safe है इसमें 10% glycolic acid है जो आपकी skin को पील करता है पील कर देता है उसके बाद arbutin और kojic acid आपकी skin में से melanin को कम करते हैं जिससे आपको melasma, hyperpigmentation, dark spot जो भी problem है वो धीरे-धीरे कम होने लगती है लेकिन मैं यही कहूंगे आप इसको 15 दिन यूज़ करें regular हमेशा नहीं यूज़ करें क्योंकि आपकी skin हमेशा ही पील होती रहेगी और इसमें 10% कावी ज्यादा quantity रखी गई है glycolic acid की हमेशा ही पील होती रहेगी तो उसके side effect आपकी skin पर हो सकते है यह online भी available रहता है और medical store पर भी मिल जाएगा 335 इसका प्राइज तो फिर अब बात करते हैं koji max cream के बारे में koji max cream 15 ग्राम की packaging आपको किसी भी medical store पर इसका प्राइज है इसमें vitamin c की महत्रा 10% रखी गई है जो कि कम ही है जतनी आपकी skin को जरूरत होती है उससे क्योंकि vitamin c की जरूरत आपकी skin को कम से कम 20% होती है अब कभी vitamin c का serum भी यूज करते हैं तो उसमें 20% ही हो तभी यूज करें vitamin c की महत्रा कम ही है जितनी की जरूरत होती है तो बहुत ज़्यादा strong नहीं मान सकते लेकिन kojic acid की मात्रा इसमें 5% है जबकि आपकी skin पर सिर्फ 2% kojic acid हो जिन प्रोडक्स में आप उनीका यूज करें 5% काफी ज़्यादा strong पड़ जाता है तो आप regular इसको ना यूज करें अभी इसकी videos काफी ज़्यादा viral हो रही है ये cream काफी ज़्यादा viral हो रही है क्योंक कि आपको जल्दी result दे सकती है क्योंकि इसमें kojic acid की मात्रा काफी ज्यादा डाली गई है लेकिन ज्यादा मात्रा की वज़े से यापकी skin पर side effect ली कर सकती है तो इन तीनों क्रीमों में से अगर मैं आपसे कहूं आप regular use करना चाहते है कि काफी कमेंट मेरे पास आज से आती कोजी मेक्स क्रीम आप 15-1 मेहने यूज़ कर सकते हैं उससे ज्यादा ना करें क्योंकि ये काफी ज्यादा है श्ट्रॉंग है आपको हो सकता है अभी अच्छे result दे दे लेकिन बाद में आपकी skin को थोड़ा बहुत और भी ज्यादा खराब करते हैं थर्ड क्रीम आती है मेल आपूआञी करा सकते हैं इसमें जितने बी इंगेडियन इंगेडिया मात्रा क्वाट्र कोइस Videos कर सकते हैं इसरा भी ओंकिन स्विन आपके या फिर आप ऐसे भी यूज कर सकते हैं, डे मिलान क्रीम को आपको 15 दिन यूज करना है, 15 दिन बाद डे मिलान क्रीम को स्टॉप करते हैं, और उसके बाद आप मेलागलो रिच क्रीम यूज कर सकते हैं, 3-4 मत उसको रेगुलर यूज करें, नाइट में और 3-4 मत बाद उसको स्टॉब करते हमें इन यह से जरूँ बहुत यह ज्यानीन को कम कर देती हैं जिससे जरूरत रहती है भी 40 यह आप sunscreen का use करें, side effect नहीं करेंगी, जैसे कोई भी stride cream का use करते हैं, तब जो side effect होते हैं, ये safe हैं, लेकिन इनका काम अलग है, और stride cream का काम अलग होता था, वो आपको जल्दी result दे देती थी, और फिर बाद में आपकी skin को damage कर देती थी, और अगर आप अपनी skin को peel करना चाहते हैं, जिससे बहुत ज़्यादा आपकी skin पर black head, white head हो गए, बहुत ज़्यादा large open post की problem हो गई है, तब आप 15 दिन day milan cream को use करने के बाद फिर से mella glow rich cream यूज कर सकते हैं, और koji max cream की मैं यही कहूंगी, यह काफी ज़्यादा strong है, अगर आप इसको skip करते हैं, तो काफी ज़्यादा अच्छा है, इन सारी cream हों से थोड़ा जल्दी result पाना चाहते हैं, तो आप koji max cream को use कर सकते हैं, लेकिन 15 दिन ही use करें, और 15 दिन के बाद आप इसको stop कर दें, उम्मीद करती हूँ, आज की मेरी वीडियो आप सब के लिए helpful रहे, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए, तो लाइक करते हैं, शेयर भी करें, और अभी तक आपने मेरी चैनल वो subscribe नहीं किया है, तो कर लें,